Hi friends, welcome to Glam Beauty. आप लोग सभी लोग खैरियत से होंगे। आज हम दिखाने जा रहे हैं पाँच मिनट में अपने चेहरे की निखार। आइए इसे देखते हैं कैसे। आपके घर में बेसन होगा तो आप बेसन ले लीजिए। अगर आपके पास बेसन अवेलेबल नहीं है तो आप गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें दो चम्मच आप दूध ले लीजिए, उसमें दो केसर डाल दीजिए। इसका रंग आपके चेहरों पे बहुत अच्छा दिखेगा, निखार आएगा। शहद हमारे चेहरों के लिए बहुत अच्छा है, बहुत फ़ायदेमंद है, खाने के लिए भी और लगाने के लिए भी। अगर आपके पास ना हो तो आप लोग अपने घर में ख़रीद कर शहद का प्रयोग ज़रूर करें। शहद हमारे चेहरों के लिए भी बहुत अच्छा है। हमारे घर में अवेलेबल तो हर चीज़ रहेगी, हमें बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर के ही चीज़ों से अपने चेहरे पर निखार लाइए। ओरिजिनल चीज़ों से आपके चेहरे पर ना dark circles, bright red cells, black head सबको रिमूव करेगा। ये आपके बहुत अच्छा आपको रेमेडी है, आप यूज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप इसे अपने हैंड्स पे लगाइए, फेस पे लगाइए। ये बहुत अच्छी रेमेडी है। आपके देखिएगा आपके चेहरे पर दाग धब्बे कुछ भी नहीं होंगे। आप इसे यूज़ कीजिए। दस लोग सोचते हैं कि हम अपने चेहरे को कैसे निखारें, तो आप इसे यूज़ कीजिए। ये मैंने यूज़ किया है, इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। आप भी यूज़ कीजिए, देखने से कुछ भी नहीं होगा। आपके बच्चे हों, आप अपने बच्चों पे ट्राई कीजिए, आप ट्राई कीजिए, सभी लोग लगाइए। मेरे को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। बाहर के चीज़ें मत ट्राई कीजिए, आपके स्किन को ख़राब कर रहा है। आप ये ओरिजिनल चीज़ यूज़ कीजिए, देखिए आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा। आप खुद मुझे मैसेज करिएगा, आप कमेंट करके मुझे बताएंगे कि मैंने आज इसे यूज़ किया, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आया है। दस मिनट के लिए उसे सूखने दीजिए, फिर इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए।
दोनों हाथों में देखिए मेरा कितना डिफरेंट है। ये देखिए, आप लोग इसे यूज़ कीजिए, प्लीज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये रेमेडी बहुत ही अच्छी है। आप कहीं पार्टी में जा रहे हैं, शादी में जा रहे हैं तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर लीजिए और फिर इसके ऊपर मेकअप कीजिए, बहुत ही अच्छा निखार आएगा आपके चेहरे। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.